Very very good evening to all of you. नमस्कार आप सभी को, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो ये जो हमारा सेशन है वो RRB CLERK MAINS 2021 का पेपर हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, राइट। पेपर सॉल्व करेंगे और पेपर सॉल्व करके मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे पेपर हमको करना चाहिए, किस किस टाइप के सवाल आते हैं और कैसे सवालों को स्किप करना चाहिए या जो सवाल हम कर रहे हैं उनको किस तरीके से, किस टेक्निक से करना चाहिए। और इस सेशन की जो मेरी अप्रोच रहेगी वो ऐसी रहेगी, बिल्कुल आराम आराम से, हर बच्चे को समझ में आए, जो फ्रेशर भी है, जिसने अभी दो, दो एक महीने पहले प्रिपरेशन स्टार्ट की है, उसको भी चीज़ें समझ में आए, है ना। तो इस तरीके से बिल्कुल आराम से चलेंगे, कोई जल्दी नहीं है, ठीक है। तो पहले जो पांच क्वेश्चन है वो अप्रोक्सीमेशन के हैं। अप्रोक्सीमेशन यूजुअली बैंक एग्जाम्स में काफ़ी आसान आता है, है ना, तो ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बेसिक कैलकुलेशन अच्छी कर लो बस। देखो 0.99 को हम क्या लिख सकते हैं, you know 0.99 is nothing but 1, 7.98 is what 8, this is what 72, है ना, plus 0.99 is what 1, and this is what 11, and this is what 121, है ना। इसको 121 लिख लिया, माइनस 15.99 is approximately 16, और जिसका स्क्वायर रूट होता है 4, ठीक है। इससे गया ये 11 बार, 8 से गया ये 9 बार, 11 प्लस 9 हो गया 20, 20 माइनस 4 कितना हो गया 16, है ना। और उसके राइट हैंड साइड में क्या लिखा हुआ है, रूट एक्स। सो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, 16 का स्क्वायर यानी 256। यस, क्लियर है, 256 is correct answer, option E. आसान था। नेक्स्ट देखते हैं, 324 का स्क्वायर रूट आप जानते हो 18 होता है, इसको हम 25 लिखेंगे और 25 का स्क्वायर रूट लिखेंगे 5 माइनस 17 इंटू 2, इसे 2.09 है, तो ऐसा नहीं कि 3 लिख दिया आपने, 2.9 होता तो 3 लिख सकते थे, 2.09 इज 2 ओनली, तो 2 स्क्वायर इज what 4, ठीक। तो this is what 85 minus 68, 85 minus 68 is how much 17, and that is root x. तो x की वैल्यू क्या होगी, 17 का स्क्वायर 289, है ना। सो आंसर इज what 289, जो कि ऑप्शन में है ही नहीं, यानी कि कहीं ना कहीं हमने मिस्टेक की है। इसका square root 18, this is what 5, 18 into 5 गलत कर दिया, 90, है ना। 90 minus 68 is how much 22, है ना। तो x की वैल्यू 22 का स्क्वायर सभी को याद होना चाहिए 484, है ना, 484। Option D is correct answer, right. अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, 21 इंटू 6, इसको 6 लिखेंगे ना, 21 into 6 is what 126 plus 8.99 यानी कि 9 of, this is what 20% of 60, ठीक है।
20% of 60 is how much? 6 into 2 12 and 12 into 9 हो जाएगा 108। तो जब हम इनको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? 234। यस, 234 आ जाएगा। Option A is correct answer, right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 देखें। 11.87 यानी कि 12 into 13 minus 55 divided by 11, 10.92 को लिखा मैंने 11, x plus 100, 99.98 को 100 लिख दिया। So this is what 156, this is what 5 minus 100 इधर आ गया बराबर x, ठीक है। 156 minus 5 151, 151 minus 100 is what 51। So the answer is what 51, option D. Clear है सभी को? Yes. Coming to question number 5, 53 plus 78 minus 33 plus x equals to 90.93 को हम लिखेंगे 91। तो ऐड ही कर दो सीधे से। देखो 53 माइनस 33 कितना हो गया 20, 78 plus 20 is what 98 plus x equals to 91। तो x की वैल्यू 91 माइनस 98 is what minus 7, है ना। तो ये पांच सवाल अप्रोक्सीमेशन के थे, काफी बोरिंग से थे, है ना। बोरिंग कहने से मेरा मतलब है कि काफी आसान से ही थे, मतलब इनमें कुछ ऐसा था नहीं कि जिसमें मैं कुछ आपको अलग से बताऊं, सीधे सीधे हो गए। अगला देखिए, अब आते हैं अरिथमेटिक पर, which is the most challenging part बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए। तो चलिए इसको देखते हैं। सबसे पहला सवाल मिक्सचर से है। A vessel contains mixture of milk and water in the ratio seven is to five. अब देखो जरा, मिल्क और वाटर का रेशियो बच्चों दिया गया है यहाँ पर सेवन is to five. अच्छा, आगे दिया गया 9 litre of mixture is taken out and same quantity of water is added. मैंने 9 लीटर मिक्सचर यहाँ से निकाला, मैं कितनी भी क्वांटिटी मिक्सचर की निकालता हूँ, 9 लीटर, 10 लीटर, 12 लीटर, 15 लीटर, कुछ भी निकाल लो, रेशियो नहीं बदलता, है ना। तो रेशियो उतना का उतना ही रहता है। मिक्सचर का कॉन्सेप्ट है, रेशियो कभी नहीं बदलेगा, है ना, अगर आप कोई भी क्वांटिटी निकालते हो। Now same quantity of water is added, now you are disturbing the mixture. अभी मैंने ओवरऑल मिक्सचर में से 9 लीटर निकाला, कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन मैं डिस्टर्ब क्यों कर रहा हूं? क्योंकि मैं अब सिर्फ के, सिर्फ पानी मिला रहा हूं यहाँ पर, मिल्क तो मैंने कुछ ऐड ही नहीं किया। तो अगर मैं डिस्टर्ब कर रहा हूं मतलब रेशियो बदल जाएगा और रेशियो हो जाएगा सेवन इज टू नाइन, है ना। हमने क्या ऐड किया है यहाँ पर, क्या ऐड किया है? सेम क्वांटिटी ऑफ वाटर, मतलब 9 लीटर पानी ऐड किया है। मतलब ये जो 4 यूनिट ऐड हुई है, 5 से 9 हुआ, मतलब 4 यूनिट ऐड हुआ, जिसका वैल्यू 9 लीटर के बराबर है। मिल्क सेम रहना चाहिए था जो कि ऑलरेडी सेम है, तो इसमें कुछ नहीं करना मुझे।
Initial quantity of milk in the mixture, है ना, तो देखो इनिशियल क्वांटिटी और फाइनल क्वांटिटी टोटल जो होती है वो सेम रहती है, because अगर टोटल टी था सपोज, उसमें से मैंने 9 लीटर निकाल लिया और उसमें मैंने 9 लीटर पानी जोड़ दिया, सो टोटल तो टी ही रहा ना। 9 आप निकाल कर 9 लीटर पानी मिला दे रहे हो तो टोटल थोड़ी बदलेगा, टोटल तो उतना का उतना ही रहेगा। तो मैं इनिशियल टोटल निकालना चाहता हूं, उससे बेटर है फाइनल टोटल निकाल लूं। भाई 4 यूनिट की वैल्यू इतनी है, है ना, तो ये जो 16 यूनिट, 9 और 7 16 यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4 गुना, इसका 4 गुना 36 लीटर। तो फाइनल टोटल मैंने निकाला 36 लीटर, तो अगर ये 36 है तो इनिशियल भी तो 36 ही था। और अगर इनिशियल टोटल 36 लीटर था तो उसमें मिल्क कितना था, तो मिल्क और वाटर का रेशियो पता है आपको, तो मिल्क कितना था, 7 part out of 7 plus 5 12 part, ठीक। तो 12 से गया ये 3 बार, यानी कि 7 इंटू तीन इक्कीस लीटर मेरा आंसर हो गया। बताओ जरा कहीं मैंने कुछ गलत किया हो तो, गलत नहीं है, सही है, यस 21 लीटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पाइप्स एंड सिस्टर्न्स का सवाल है। Two pipes A and B can fill, fill an empty tank in 4 hours. मतलब ए एंड बी फिल कर सकते हैं, ए एंड बी मिलकर फिल कर सकते हैं 4 आवर्स में, right, and T hours, okay, अच्छा दोनों का अलग अलग दिया गया है, ठीक है। सो ए 4 आवर्स में कर सकता है और बी इस काम को टी आवर्स में कर सकता है, 4 आवर्स एंड टी आवर्स, मतलब बी is unknown, B का टाइम पता नहीं है। अच्छा, an outlet pipe C can empty the half of the same tank in 4 hours, तो सी आधे टैंक को 4 घंटे में खाली कर सकता है, तो पूरे टैंक को 8 घंटे में खाली करेगा, ये बात एकदम पक्की है। अच्छा, if all 3 pipes are open together they can fill the tank in 4 hour 48 minutes, मतलब ए बी सी मिलकर अगर काम करें तो ये फिल कर सकते हैं 4 आवर्स 48 मिनट्स। अच्छा, 48 मिनट्स को मैं आवर्स में कन्वर्ट कर लूं, 48 बाई 60 कर देता हूं, यानी 4 बाई 5 आवर्स, है ना। तो 4 4 बाई 5 आवर्स में ये क्या कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं, राइट। तो बी का टाइम तो अननोन है, तो मुझे टी की वैल्यू तो निकालनी है, मतलब बी कितनी दिन में कितने टाइम में फिल कर सकता है ये मुझे निकालना है। बी कितने टाइम में फिल करेगा, that I have to find out, ठीक है। 4 4 बाई 5 को हम लिख सकते हैं 24 बाई 5 आवर्स, राइट। अच्छा, मुझे देखो ये पता है कि ए फिल करता है और सी क्या कर रहा है, सी पाइप, सी जो पाइप है वो एम्प्टी कर रहा है, खाली कर रहा है, है ना। तो अगर मैं एलसीएम मेथड यहाँ पर यूज करता हूं तो मैं टोटल वर्क यानी टोटल टैंक की कैपेसिटी को इनका एलसीएम मान लेता हूं। तो 4 8 और 24 अपॉन में जो है उससे फर्क नहीं पड़ता, केवल न्यूमरेटर का एलसीएम लो। 4 8 और 24 का एलसीएम क्या हो गया, 24, ठीक है, तो ए की कैपेसिटी क्या हो गई, चौबीस बटा चार यानी कि छह लीटर पर आवर ये फिल करेगा। बी की कैपेसिटी क्या, सॉरी सी की कैपेसिटी क्या हो जाएगी, चौबीस बटा आठ यानी कि तीन। तो ये माइनस मैं यहां पर लगाऊंगा क्योंकि ये खाली करता है, तो ये माइनस लगाना मत भूलना वरना गलती हो जाएगी। अच्छा, अगर मैं ए बी सी की बात करूंगा, A plus B plus C की, so twenty four upon twenty four by five, तो चौबीस से चौबीस कट गया, ये आ जाएगा पांच, राइट। अच्छा, ए की जगह मैंने छह रख दिया, बी पता नहीं, सी की जगह मैंने माइनस थ्री रख दिया, that is equal to what, five. So B is how much, this is what three, six minus three is three, so five minus three is what two. तो बी की कैपेसिटी आ गई टू। तो बी की कैपेसिटी अगर टू है तो बी का जो टाइम होगा पूरे टैंक को फिल करने में, तो टोटल वर्क ट्वेंटी फोर और बी की कैपेसिटी है टू, तो कितना हो गया ट्वेल्व आवर्स, ठीक है, बारह घंटे, ठीक है, बारह। तो answer option B is correct. Clear है सभी को? यस, समझ में आ गया, आराम आराम से सॉल्व किया बिल्कुल एक एक चीज। लेकिन हाँ, समझ में तभी आएगा जब आपने बेसिक्स पढ़े होंगे चैप्टर्स के, है ना, क्योंकि अभी हम यहाँ बेसिक्स नहीं पढ़ रहे हैं, हम सवाल सॉल्व कर रहे हैं एग्जाम में आए हुए, है ना। तो आपको थोड़े थोड़े बेसिक्स का आइडिया होना चाहिए, आपको समझ में आ जाएंगी चीजें प्यार से आराम से। An article marked up thirty percent above the cost price, तो मैंने देखो एक काम किया, कॉस्ट प्राइस को मैंने सौ रुपये मान लिया, तो भाई मार्क प्राइस कितना हो गया, तीस परसेंट ऊपर मार्क किया, मतलब एक सौ तीस रुपये। डिस्काउंट कितना देना चाहिए ताकि प्रॉफिट चार परसेंट का हो जाए। प्रॉफिट चार परसेंट का कब होगा, जब सौ प्लस चार एक सौ चार में मैं इसको बेचूंगा, है ना। तो डिस्काउंट कितना यहां पर है, आप देखिए यहां पर एक सौ तीस से एक सौ तीस का एमआरपी था और बेचा एक सौ चार में, मतलब छब्बीस रुपए का डिस्काउंट है। तो छब्बीस जो है एक सौ तीस का कितना परसेंट है ये मुझे निकालना है, because discount percentage हमेशा मार्क प्राइस पर निकाला जाता है। तो ये कितना हो गया, दो इंटू दस बीस percent, twenty percent is correct answer. Yes और नो, ऑप्शन सी। आराम से सॉल्व हो गया, है ना, आसान था बिल्कुल। चलिए अगला सवाल देखिए। The breadth of rectangle is 20 meters, area of the square is 125 meter square more than that of rectangle. Length of rectangle is equal to side of square. ठीक है, तो मुझे एक बात बताओ कि यहाँ पर एरिया ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर का एरिया क्या होगा, साइड का स्क्वायर, ठीक है, minus length of rectangle side of square के ही बराबर है, तो ए ही है, साइड ऑफ स्क्वायर अगर ए है तो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल भी ए है। ब्रेथ कितनी है ट्वेंटी, तो ये हुआ स्क्वायर का एरिया, ये हो गया रेक्टेंगल का एरिया, दोनों में जो डिफरेंस है वो एक सौ पच्चीस का है, यही चीज हमें दी गई है। So A square minus twenty A Minus one twenty five equals to zero. अब इसको फैक्टराइज कीजिए आप क्वाड्रेटिक को सॉल्व करने के लिए, माइनस पच्चीस और इंटू पाँच कर दो, है ना, तो माइनस बीस आ जाएगा, मतलब ए की वैल्यू क्या हो गई पच्चीस एंड माइनस पाँच, नेगेटिव हो नहीं सकती साइड, तो ए की वैल्यू हमने ले ली पच्चीस। तो पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या हो गया, तो रेक्टेंगल की जो लेंथ है वो तो इसी के बराबर है और ब्रेथ है बीस, सो पेरीमीटर होता है two into L plus B, यानी पैंतालीस का डबल नब्बे। So the answer is what, ninety metre, option A. Yes, basic calculation, rectangle का फॉर्मूला, स्क्वायर का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, आराम से सॉल्व हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, the present age of father is four times of his son's present age, है ना, तो फादर की एज और सन की एज का रेशियो बेटा क्या है, four is to one. Yes, after three years the age of father will be three times son's present age, यानी थ्री इज टू वन हो जाएगा रेशियो चार साल के बाद। ठीक है, तो क्या मैं इनकी प्रेजेंट एज निकाल सकता हूं, है ना, प्रेजेंट एज का ratio four is to one है और तीन साल बाद रेशियो, चार साल बाद ये हो जाए, अच्छा तीन साल बाद रेशियो ये हो जाएगा थ्री इज टू वन, तो दोनों में तीन तीन का डिफरेंस आएगा। अब यहां लगाएंगे हम cross multiplication, four into one four, three into one three, four minus three is what one, है ना। अब कुछ लोग कहेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या है सर, अगर नहीं पता है तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड पढ़ो, यूट्यूब पर डालो, यूट्यूब पर सर्च करो cross multiplication method by Sumit sir, पूरे आपको वीडियो मिल जाएगा कंप्लीट, आराम से आप समझ सकते हो, है ना। तो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होने चाहिए। Nine and one into three three, nine minus three six, so one unit की वैल्यू सिक्स हो गई। तो हमें ये पता लग गया कि सन की प्रेजेंट एज है छह साल, फादर की प्रेजेंट एज है छह इंटू चार चौबीस साल, है ना। मुझसे ये कहा गया है कितने समय बाद, कितने समय बाद फादर की एज 250% हो जाएगी सन की एज की। तो मुझे नहीं पता कितने समय बाद, तो मैंने बोल दिया कि एक्स ईयर्स के बाद, एक्स ईयर्स के बाद फादर की एज कितनी होगी, 24 प्लस एक्स, है ना, and that would be 250%, तो 250 by hundred of son's age. तो सन की एज एक्स ईयर्स बाद कितनी हो जाएगी, आज है सिक्स, एक्स ईयर्स के बाद हो गई six plus x, so this is what five by two, है ना। सो क्रॉस मल्टीप्लाई किया, forty eight plus two x equals to thirty plus five x, so three x बराबर एटीन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स, मतलब छह साल बाद, कितने साल बाद, छह साल बाद। Option A is correct answer. Yes, बात समझ में आ गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। ए एंड बी स्टार्टेड और A and B entered into a business by making an investment of twelve thousand and rupees X after six months. बारह हजार ए ने इन्वेस्ट किया है भाई और बी ने इन्वेस्ट किया है कितना, X. छह महीने के बाद ए ने विड्रॉ कर लिया 2000। अच्छा, पूरा टाइम कितना है? At the end of year, मतलब पूरा टाइम है 12 महीने, तो छह महीने तक तो इसका इन्वेस्टमेंट इतना ही रहता है। उसके बाद ये विड्रॉ कर लेता है 2000, तो बचेगा 10,000 अगले छह महीने के लिए। यस, अच्छा, बी ने कोई चेंज किया है क्या? नहीं, बी ने तो कोई चेंज ही नहीं किया। यस, तो बी का तो पूरे 12 महीने इतना ही रहा, तो ये ए और बी के प्रॉफिट का रेशियो बनेगा। यस, ये ए और बी के प्रॉफिट का रेशियो बनेगा। अच्छा, बी का प्रॉफिट कितना है भाई? 3000, तो वो मैंने नीचे रख दिया बी के सामने। टोटल प्रॉफिट 5200 है, तो 5200 में से बी का प्रॉफिट घटा देंगे 3000, तो ये 2200 रुपये ए का प्रॉफिट आ जाएगा। यस, इससे ये कट गया, दो से गया 11 बार, दो से गया 15 बार, है ना। ठीक, 6 से काट दो, 6 6 6 दूनी 12, अभी कुछ कटेगा, कैंसिल होगा नहीं। 12 प्लस ये कितना हो गया? 32,000, 32,000 upon two x equals to eleven upon fifteen. Yes, eleven by fifteen. So x की वैल्यू यहां से आएगी किसमें, पॉइंट में। फिर से एक बार देख लेते हैं, 12,000 इसने इन्वेस्ट किया और एक्स इन्वेस्ट किया बी ने। छह महीने के बाद ए ने विड्रॉ कर लिया 2,000, तो छह महीने बाद विड्रॉ कर लिया 2,000, तो बचा 10,000 अगले छह महीने के लिए। At the end of the year profit share of B, profit share of B is 3,000 out of total profit of 5,200। तो ए का कितना हो जाएगा 2,200। तो इन दोनों को अगर मैं ऐड करता हूं तो this becomes okay, ये गड़बड़ हो गई है यहाँ पर, ये आएगा 22,000, है ना। इनको जोड़ोगे तो 12 प्लस 10 22,000, 11 से गया ये 2,000 बार, 2,000 2 से कट गया 1,000 बार, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी 15 इंटू एक हजार यानी 15,000। तो आंसर is 15,000। X की वैल्यू पूछी गई है, ऑप्शन ए, राइट। चलो next question, Pallavi and Himanshi together can work, do a work in 120 days. ठीक है, तो पल्लवी प्लस हिमांशी ये मिलकर काम को कर सकते हैं 120 डेज में। Okay, Himanshi and Ayush, Himanshi plus Ayush together can do same work in 40 days only. Himanshi alone can do the work in 180 days, 180 दिन में कर सकती है। ठीक, find in how many days Ayush, Himanshi and Pallavi together can do the same work. तो सबसे बढ़िया रास्ता इनका एलसीएम ले लेते हैं, है ना। 18 और 12 का एलसीएम कितना होता है, 72, है ना। तो इनका हो गया 360 ले सकते हैं, 360 सभी से डिविजिबल है, 360। यस, तो अठारह बारह का एलसीएम छत्तीस होता है बाय the way. आप बेहतर भी लेते, सात सौ बीस भी इसकी जगह ले लोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर तो सेम ही आएगा, क्योंकि ये तो एक हाइपोथेटिकल वैल्यू हम मानते हैं ना। P plus H कितना हो गया थ्री, इसको इससे डिवाइड किया, H plus A कितना हो गया थ्री सिक्सटी बाई फोर्टी यानी कि nine, and H equals to two, three sixty by one eighty. H की वैल्यू टू मैं यहाँ रख दूंगा तो ए की वैल्यू सेवन आ जाएगी, एच की वैल्यू टू यहाँ रखूंगा तो पी की वैल्यू वन आ जाएगी। सो टुगेदर अगर मैं बात करूं तो टोटल वर्क है थ्री सिक्सटी और तीनों की जो नेट कैपेसिटी है two plus seven nine plus one ten, तो तीनों मिलकर काम को कितने दिन में कर सकते हैं, छत्तीस दिन में। Option C is correct answer. Clear है? यस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने है। The distance between two points A and B is twenty four kilometre. दो पॉइंट्स के बीच की जो दूरी है वो चौबीस किलोमीटर की दूरी है। Point A and point B कितनी डिस्टेंस है, ट्वेंटी फोर। ठीक। अब boat travels from A to B and come back in six hours. तो ए से बी तक गई यानी कितना चला उसने चौबीस, और जब वापस आएगी तब भी चौबीस चलेगी, है ना। तो हम ये कह रहे हैं भाई एक तरफ से अगर वो डाउन स्ट्रीम जाएगी तो दूसरी तरफ से अपस्ट्रीम आएगी, मतलब एक तरफ स्ट्रीम के साथ जाएगी तो दूसरी तरफ स्ट्रीम के अगेंस्ट आएगी। तो टोटल टाइम उसको जो लगेगा वो कितना लगेगा, यहां पर बोला है सिक्स आवर्स, टोटल टाइम है सिक्स आवर्स। तो छह से काट दो एक बार, छह से कट गया चार बार, छह से कट गया चार बार। आगे बोला है if the speed of stream increases by two kilometre per hour, boat takes six hours to travel from A to B in upstream, है ना। तो अगर भाई देखो स्पीड ऑफ स्ट्रीम बढ़ जाती है, अगर स्पीड ऑफ स्ट्रीम बढ़ जाती है तो हम ये कह सकते हैं कि छह घंटे यहां पर लग रहे हैं तो चौबीस डिस्टेंस है, तो अपस्ट्रीम स्पीड भी बढ़ जाएगी ना, कितनी बढ़ जाएगी, दो बढ़ जाएगी। यस, देखो अगर आप स्ट्रीम की स्पीड को बढ़ाते बढ़ाते हो तो अपस्ट्रीम स्पीड सॉरी कम हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, u minus two Y. देखो पहले अपस्ट्रीम स्पीड थी बोट की स्पीड माइनस रिवर की स्पीड, है ना, अब कितनी हो गई, बोट की स्पीड माइनस रिवर की स्पीड क्या हो गई, स्ट्रीम की स्पीड दो बढ़ गई तो y प्लस टू हो गई, ठीक है, x minus y minus two. Yes, तो पहले ये वैल्यू u के बराबर थी तो अब कितनी हो जाती है, u minus two, yes u minus two के बराबर हो जाती है, है ना। ये चीज आपको समझनी है कि स्ट्रीम की स्पीड को बढ़ाने से आपकी अपस्ट्रीम स्पीड कम हो जाएगी, क्योंकि धारा आपको और तेजी से पीछे धकेलेगी तो आपको और ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली आपकी जो स्पीड है, आप फोर्स तो उतना ही लगा रहे हो, बोट की स्पीड उतनी है, तो अल्टीमेटली आपकी जो नेट स्पीड है वो कम हो जाती है अपस्ट्रीम में, है ना। डाउन स्ट्रीम में अगर होता तो ये बढ़ जाती, तो इसकी वजह से सिक्स आवर्स लगते हैं, छह घंटे। तो यहां से बोट की अपस्ट्रीम स्पीड आ जाएगी कितनी, u minus two बराबर four, so upstream speed is what six, ठीक है। तो अपस्ट्रीम स्पीड सिक्स आ गई तो वो मैं यहां रख दूंगा, तो four upon d बराबर, sorry, 1 minus, this is 4 upon u, u is what 6, this is 2 by 3, 1 minus 2 by 3 is 1 by 3। So d कितना आ गया, 4 इंटू 3 12। तो भाई डाउन स्ट्रीम स्पीड 12 है और अपस्ट्रीम स्पीड 6 है। Speed of the boat in still water जो x होता है वो होता है d plus u by 2। Yes, so d is how much 12, u is how much 6 divide by 2, यानी कि इट इज 9। ठीक, 9 kilometre per hour, option B. Clear है सभी को? आराम आराम से एक एक स्टेप आपके सामने लिखा है। चलिए question number 14। A train travels 700 kilometer with an average speed of 70. After every 140 kilometer, train takes stoppage of 4 minutes. हर एक 140 किलोमीटर के बाद ट्रेन 4 मिनट का स्टॉपेज लेती है। Find the time taken by train to cover the same distance without stoppage. अगर विदाउट स्टॉपेज चलेगी तो उसको कितना समय लगेगा? यस, तो आप मुझे एक बात बताओ, कितने स्टॉपेज ट्रेन ने लिए, कितने स्टॉपेज ट्रेन ने लिए? तो ट्रेन ने जो स्टॉपेज लिए हैं, आप मुझे एक बात बताओ कि 700 किलोमीटर की दूरी है, आप ये समझना, ये 700 है, ये टोटल 700 है, ये इमेजिन करना, ये आपको बनाना नहीं है, केवल आपको समझाने के लिए बनाया जा रहा है। 140, 140, 140 से अगर मैं इसको काटूंगा तो कितने स्लॉट बनेंगे? 5, 14 इंटू पाँच सत्तर, तो 1 2 3 4 5। तो पहला स्टॉपेज ट्रेन यहां लेगी, दूसरा यहां पर लेगी, तीसरा यहां पर लेगी, चौथा यहां पर लेगी, और फाइनली वो डेस्टिनेशन पर पहुंच जाएगी, उसको स्टॉपेज में काउंट नहीं किया जाएगा। So we can say total उसने कितने स्टॉपेज लिए? 4, और हर एक स्टॉपेज उसने लिया है कितने मिनट का? 4 मिनट का। तो टोटल उसका स्टॉपेज टाइम कितना है? 16 मिनट है ना, 16 मिनट। तो अगर वो 70 की एवरेज स्पीड से चल रही है और 700 किलोमीटर की दूरी है, तो टाइम कितना होगा? टाइम में होगा travelling time, travelling time is T plus stoppage time, stoppage time 16 minute है, है ना, travel time plus stoppage time, ठीक है। ट्रेवल टाइम इतना है, ये स्टॉपेज टाइम है, that is equal to, that is equal to travel time plus stoppage time की बात करें, सो टाइम कितना, टाइम क्या होता है? Distance upon speed. Yes, so distance कितनी है? 700 अपॉन एवरेज स्पीड कितनी है? 70। So this is how much? 10, है ना। अच्छा, ये travelling time plus stoppage time, ये भी अगर मैं इसको मिनट, ये तो 16 मिनट है ना, इसको आवर्स में कन्वर्ट कर लेता हूं, टी प्लस 16 मिनट, इसको आवर्स में कन्वर्ट कर दिया 60 से डिवाइड करके, है ना, मिनट को हमने आवर्स में कन्वर्ट कर लिया। 4 से गया 4 बार, 4 से गया 15 बार। So T is how much? 10 minus 4 by 15, 10 minus 4 by 15, तो it is, uh, 150 minus 4, 150 minus 4 is what? 146 by 15। 15 से काट दो, 15 इंटू नौ एक सौ पैंतीस है ना, पंद्रह इंटू नौ एक सौ पैंतीस, बचेगा कितना, ग्यारह बटा पंद्रह, इतने आवर्स। तो that means it is nine hours and eleven by fifteen की हम बात करेंगे, इसको मिनट में कन्वर्ट कर देंगे सिक्सटी से मल्टीप्लाई करके, तो पंद्रह से चार बार गया तो this is forty four minutes, nine hours forty four minutes, yes nine hours forty four minutes is the travelling time. तो बिना स्टॉपेज का अगर मैं टाइम निकालूं, है ना, ओनली ट्रेवल, अगर ट्रेन केवल केवल ट्रेवल करती है, स्टॉपेज नहीं लेती है, तो नाइन आवर्स फोर्टी फोर मिनट्स का उसका ट्रेवलिंग टाइम है, इतने टाइम में वो ट्रेवल कर सकती है डिस्टेंस को। यस, क्योंकि एवरेज स्पीड की जब हम बात करते हैं तो ये है क्या, एक तरीके से एवरेज स्पीड है। तो एवरेज स्पीड से जब मैं डिस्टेंस को डिवाइड करता हूं तो मुझे टोटल टाइम मिलता है, जिसमें ट्रेवल टाइम भी होता है और स्टॉपेज टाइम भी होता है। तो टोटल टाइम, ठीक है, मुझे ट्रेवल टाइम निकालना था, वो निकाल दिया। यस और नो बताइए, बात क्लियर है सभी को? चलो आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल देखो, the population of city P, the population of city P decreased by twenty percent every year. हर साल सिटी पी की जो पॉपुलेशन है वो बीस परसेंट से क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, ठीक है, बीस परसेंट से डिक्रीज होती जाती है। And population of city Q decreased by eight percent every year, ठीक है। If after two years population of city Q was two two zero eight eight more than city P and initially it was two thousand more than that of city P, ठीक है, so find the population of city Q initially, ठीक। तो हर साल भाई देखो, हर साल क्या होता है, सिटी पी की पॉपुलेशन बीस परसेंट कम होती है, है ना, सिटी पी की पॉपुलेशन बीस परसेंट कम होती है। तो पी में अगर मैं सक्सेसिव लगाऊंगा, बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, one by five, one by five. तो एक साल में रेशियो बनेगा पांच में एक कम होकर चार, तो दूसरे साल भी यही होगा फाइव इज टू फोर। तो दो साल में रेशियो क्या बन जाएगा सिटी पी की पॉपुलेशन का, ट्वेंटी फाइव इज टू सिक्सटीन, मतलब पहले पच्चीस थी तो अब सोलह हो गई। सिटी क्यू की पॉपुलेशन हर साल आठ परसेंट से डिक्रीज होती है। सिटी क्यू की पॉपुलेशन की बात करूं तो आठ परसेंट, आठ परसेंट का मतलब है eight by hundred, eight by hundred का मतलब हो गया चार से गया दो बार, चार से गया पच्चीस बार, two by twenty five. So we can say twenty five is to twenty three, है ना, इसकी भी डिक्रीज हो रही है, है ना। तो दो साल में कितना हो जाएगा ये, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर इज टू ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर, दो साल में रेशियो ये बन जाएगा। यस, ये दो साल में रेशियो बन जाएगा, ठीक, which is nothing but six twenty five is to five twenty nine, ठीक है। तो इनिशियली क्या था, इनिशियली क्या था, फाइनली क्या था कि after two years population of city Q was more than that of P. कितनी मोर थी? इतनी ज्यादा थी। तो मैं ये कह रहा हूं कि आप एक काम करो, अगर मैं इसको अज्यूम कर लूं, देखो इसको दोनों को इक्वल बना लूं for the ease of calculation, या फिर ना भी बनाऊं तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैं 25x मान लेता हूं तो ये वैल्यू 16x हो जाएगी। यस, इसको 625y मान लेता हूं तो ये 529y हो जाएगी, है ना। तो फाइनली जो Q की पॉपुलेशन है वो है 529y, 529y, और P की पॉपुलेशन जो फाइनल है वो 16x है। तो Q की पॉपुलेशन P से कितनी ज्यादा है? 22088। यस, ठीक है। और अगर हम यहां पर इनिशियल पॉपुलेशन की बात करें तो Q की जो इनिशियल पॉपुलेशन थी वो 25x थी P की, और Q की इनिशियल इतनी थी। तो इनिशियली जो Q की पॉपुलेशन थी वो थी 625y और P की थी 25x। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है वो दिया गया है हमको कितना, 20,000। ठीक है। So ultimately I have to solve these two, है ना। हमको क्या करना पड़ेगा, इनको सॉल्व करना पड़ेगा। सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं इसको आराम से, कोई मतलब बहुत बड़ी इक्वेशंस नहीं है, आराम से आप कर सकते हो। 25 से काट दो, 25 से 25 बार गया और 25 से गया 25 इंटू आठ दो सौ, ये हो गया, राइट। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 25, या 16 से मल्टीप्लाई कर दो क्योंकि 16x है ना वहां पर, 16x, तो 16 से मल्टीप्लाई करूंगा पूरी इक्वेशन में, तो 16 इंटू पच्चीस कितना हो गया, 400, ठीक है, माइनस सिक्सटीन एक्स बराबर सोलह इंटू आठ एक सौ अट्ठाईस, है ना। अब मैं क्या करूंगा, इस इक्वेशन में से इसको माइनस कर दूंगा, तो इससे ये घटाया तो one twenty nine y, sixteen x से सिक्सटीन एक्स कैंसिल, इसमें से इसको घटाया तो eight eight and this is what two and this is what nine. One twenty nine से अगर मैंने इसको कैंसिल किया तो y की वैल्यू आ जाएगी बारह, तेरह इंटू सात, सात बार कैंसिल करता हूँ, सेवन से मल्टीप्लाई किया तो one thirty minus one into seven, nine one zero minus seven, so nine zero three, nine zero three तो बचेगा कितना, two five, two five, two fifty eight, जो कि इसका डबल है, तो सेवेंटी टू टाइम्स कैंसिल हो गया, तो y की वैल्यू आ गई seventy two. Find the population of city Q initially, तो Q की पॉपुलेशन इनिशियली क्या है भाई, इतनी है, सिक्स ट्वेंटी फाइव वाई, ठीक है। Y की वैल्यू हमारे पास कितनी आ चुकी है भाई, सेवेंटी टू आ चुकी है। सिक्स ट्वेंटी फाइव और सेवेंटी टू का मल्टीप्लाई करना है, तो एक काम करते हैं हम, देखो इसको हम लिख सकते हैं दस हजार बटा सोलह हमेशा याद रखो, जैसे पाँच को लिख सकते हैं दस बटा दो, पच्चीस को लिख सकते हैं सौ बटा चार, फिर एक सौ पच्चीस को लिख सकते हैं एक हजार बटा आठ, फिर उसका भी पांच गुना छह सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का पांच गुना छह सौ पच्चीस, उसको लिखते हैं दस हजार बटा सोलह इंटू बहत्तर। आठ से गया दो बार, आठ से गया नौ बार, सो हो गया नब्बे हजार अपॉन दो यानी पैंतालीस हजार। तो आंसर कितना हो गया भाई, पैंतालीस हजार, yes forty five thousand, option B. Clear. तो सवाल थोड़ा लेंदी था, ये सवाल आइडियली हमको क्या करना चाहिए, स्किप। मैं पहले भी आपको बता सकता कि स्किप करना चाहिए इस सवाल को, लेकिन क्योंकि हम क्लास में कर रहे हैं तो सॉल्व कर दिया, लेकिन एग्जाम में आप देखोगे तो इसको हमें लास्ट में करना चाहिए, not in the beginning. शुरुआत में आप इसको करोगे तो अननेसेसरीली कैलकुलेटिव है, या फिर इसका कोई और बेटर ऑप्शन तरीका आपके पास हो सकता है। फिलहाल मेरे दिमाग में यही तरीका आ रहा है because मैं तो इंस्टेंटली इसको सॉल्व कर रहा हूँ, अभी मेरे दिमाग में यही आ रहा है। आपके दिमाग में अगर कोई आता है तो मुझे आप कमेंट में बता देना, ठीक है, हम भी वही फॉलो कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Deepak invested rupees forty eight hundred into two schemes A and B at the same rate of interest. ठीक है, दोनों स्कीम है, एक स्कीम ए है और बी है, दोनों सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट देती हैं, but compound interest obtained from scheme A in two years is fifty more than simple interest. मतलब पहली वाली स्कीम ए में सीआई मिलती है, तो हम ये कह सकते हैं अड़तालीस को हमने दो पार्ट्स में ब्रेक किया, स्कीम ए में डाला कुछ पैसा, कुछ बी में डाला। ये भी आर परसेंट की रेट देती है और ये भी आर परसेंट का रेट देती है, पर ये देती है कंपाउंड इंटरेस्ट और ये देती है सिंपल इंटरेस्ट। इतना पढ़ के ये समझ आया। तो जो कंपाउंड इंटरेस्ट मिलती है दो साल में स्कीम ए में टू इयर्स में, वो फिफ्टी ज्यादा है simple interest obtained from scheme B in four years, तो यहां पर फोर इयर्स की इंटरेस्ट मिलेगी, ठीक है। If Deepak invested total sum at simple interest for eight years at the same rate, the interest obtained becomes equal to investment, है ना। तो ये कंडीशन में लगाता हूं, तो प्रिंसिपल कितना है, P मान लिया, है ना, तो इंटरेस्ट कितनी आएगी, P R T by hundred, P R T, T कितना है, एट बाई हंड्रेड। एंड दो जो इंटरेस्ट आठ साल में मिलेगी, जो इंटरेस्ट आठ साल में मिलेगी that is equal to investment, यानी प्रिंसिपल के बराबर है। तो यहां से मुझे मिल गया आर की वैल्यू हंड्रेड बाई एट है, हंड्रेड बाई एट यानी साढ़े बारह परसेंट, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, है ना। फ्रैक्शन में कहें तो वन बाई एट, साढ़े बारह परसेंट की इंटरेस्ट रेट है, राइट। यस बताइए। तो इंटरेस्ट रेट मिल गई साढ़े बारह परसेंट की। तो आप मुझे एक बात बताओ, आर को मैं रिप्लेस कर दूं साढ़े बारह परसेंट से, आर को मैंने रिप्लेस किया साढ़े बारह परसेंट दो साल के लिए, टू इयर्स, ठीक। और यहां पर साढ़े बारह परसेंट की सिंपल इंटरेस्ट चार साल के लिए, ठीक है, तो नेट इंटरेस्ट यहाँ कितनी मिलेगी, पचास परसेंट। यस, यहाँ पर जो नेट इंटरेस्ट मिलेगी वो कितनी मिलेगी, पचास परसेंट। साढ़े बारह इंटू चार सीधे कर देते हैं, पचास परसेंट। अच्छा भाई यहाँ कितनी मिलेगी, साढ़े बारह दो, दो बार, अब कंपाउंड इंटरेस्ट है तो सक्सेसिव लगेगा, तो दो बार अगर सक्सेसिव यहाँ लगाऊंगा तो A plus B plus A B by hundred, यानी साढ़े बारह प्लस साढ़े बारह प्लस साढ़े बारह इंटू साढ़े बारह बटा सौ, है ना। हम और तरीके से भी इसको कर सकते हैं, पर पहले ऐसे कर लेते हैं, है ना। तो ये कितना हो गया, पच्चीस प्लस ये कितना हो गया, ये कितना हो गया, या इनफैक्ट हटाओ, इसमें तो ये कैलकुलेटिव हो रहा है, अगर बीस या पच्चीस परसेंट की रेट होती तो मैं ऐसे कर लेता, है ना। अब मैं किसी और तरीके से इसको अगर रेशियो मेथड से करूं, अगर मैं इसको रेशियो मेथड से करता हूं तो यहां पर इसने ए इन्वेस्ट किया है, यहां पर बी इन्वेस्ट किया है, राइट। यहां पर अमाउंट इन्वेस्ट किया है ए और यहां पर अमाउंट इन्वेस्ट किया है बी। तो साढ़े बारह परसेंट मतलब रेट बनेगा एट इस टू नाइन एक साल में, क्योंकि वन बाई एट का रेट है ना। तो दो साल में क्या होगा, eight square is to nine square, यानी कि अगर आप चौंसठ रुपए इन्वेस्ट करते हो तो वो बन जाते हैं इक्यासी रुपए, है ना। अगर आप सिक्सटी फोर इन्वेस्ट करते हो तो वो बन जाता है इक्यासी रुपए, ठीक है। सिक्सटी फोर का एट्टी वन बन जाता है। तो find the amount invested in scheme B, है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि यहां पर जो इंटरेस्ट मिली है वो प्रिंसिपल का कितना हिस्सा है। तो इंटरेस्ट मिली है भाई eight, sixty four to eighty one गए तो सत्रह की इंटरेस्ट मिली है, है ना। तो अगर यहां पर इन्वेस्टमेंट चौंसठ रुपए है तो सत्रह रुपए हमारी इंटरेस्ट है। तो हम ये कह रहे हैं कि इंटरेस्ट है सत्रह बटा चौंसठ, सत्रह बटा टोटल चौंसठ, चौंसठ रुपए पर सत्रह की इंटरेस्ट मिलेगी इनटू इन्वेस्टमेंट ए, है ना, इन्वेस्टमेंट ए। या अगर मैं ये कहता हूं कि बी में इन्वेस्ट किया है इसने एक्स, तो ए में कितना मिले इन्वेस्ट किया, अड़तालीस सौ माइनस एक्स, है ना। मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है तो ए में इन्वेस्ट किया अड़तालीस सौ माइनस एक्स, अड़तालीस सौ माइनस एक्स। अच्छा, यहां पर इंटरेस्ट कितनी मिलेगी सेकंड वाले केस में, फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट यानी एक्स बाई टू मिलेगी, जो इन्वेस्ट किया उसका वह हाफ। तो जो पहले केस में इंटरेस्ट मिल रही है वो दूसरे वाले केस के इंटरेस्ट से कितनी ज्यादा है, पचास रुपए ज्यादा है। कितनी ज्यादा है, पचास रुपए। यस, तो ये इजीली सॉल्व हो सकता है। यहाँ पर एलसीएम ले लिया हमने सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर एलसीएम लिया तो ऊपर हो गया seventeen into forty eight hundred minus x टू से गया ये thirty two times, so minus thirty two x minus thirty two x equals to fifty, right. So seventeen into forty eight hundred हम कर देते हैं अगर, तो कितना आ जाता है सत्रह इंटू आठ एक सौ छत्तीस, कैरी तेरह, अड़सठ प्लस तेरह इक्यासी, minus seventeen x minus thirty two, तो सेवनटीन प्लस थर्टी टू कितना हो गया फोर्टी नाइन एक्स, ठीक है। एंड फिफ्टी इंटू this यानी कि sixty four into hundred by two, sixty four hundred by two, thirty two hundred. So यहां से आ गया फोर्टी नाइन एक्स बराबर, इसमें से इसको माइनस कर दो कितना हो गया इक्यासी माइनस तीन सेवेंटी सेवेंटी एट, एंड छः सौ माइनस दो सौ कितना हो गया चार सौ। तो इससे अगर मैंने इसको काटा तो फोर्टी नाइन वन ज़ा फोर्टी नाइन बचेगा कितना ट्वेंटी नाइन, टू नाइन्टी फोर इससे जाएगा सिक्स टाइम्स, यस सोलह सौ। तो एक्स की वैल्यू सोलह सौ आ गई, यही मेरा आंसर है ऑप्शन डी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी कैलकुलेटिव था, यानी कि अरिथमेटिक के सारे क्वेश्चन आसान नहीं है। आप पिछला क्वेश्चन और ये क्वेश्चन देखोगे तो दोनों ही कैलकुलेटिव निकले, है ना। किस्मत खराब होगी अगर आपकी शिफ्ट में पहले ये आ गया और आप इसी में लग गए, मतलब इन्हीं टाइप के क्वेश्चन में अगर कैलकुलेटिव क्वेश्चन में पहले लग गए तो आपको दिक्कत आ सकती है, यस, क्योंकि रेट ऐसा दिया गया है ना साढ़े बारह परसेंट, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते, है ना, रेट इस तरीके का है। सो अल्टीमेटली आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे क्लियर होने चाहिए, तभी आप इस सवाल को कर सकते हो, अदरवाइज तो वैसे भी नहीं होगा। कैलकुलेशन की बात तो बाद में आएगी, आप सॉल्व ही नहीं कर पाओगे, कॉन्सेप्ट ही नहीं लगा पाओगे, कुछ समझ में नहीं आएगा कि कैसे बनाऊं इक्वेशन, है ना। क्योंकि कैलकुलेशन की बात तो तब आती है ना जब इक्वेशन सही से बन जाती है, अगर वही नहीं बन रही तो फिर तो कैलकुलेशन तो बहुत दूर की चीज है, सॉल्व ही नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखें, if we add seven to numerator of a fraction and increases the denominator by hundred percent, है ना, then both becomes equal. तो न्यूमरेटर है x और डिनोमिनेटर है y, तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर इसमें सात इंक्रीज कर दें, है ना, और इसको हम हंड्रेड परसेंट से बढ़ा दें, मतलब डबल कर दें, तो टू वाई, तो दोनों क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं, है ना, दोनों क्या हो गए, बराबर हो गए। तो x plus seven equals to two y. And when the numerator is increased by three hundred percent, तो मतलब मैंने इसका तीन गुना, थ्री हंड्रेड परसेंट बढ़ाने का मतलब हो गया चार गुना कर दिया, फोर एक्स कर दिया। And denominator is increased by five, denominator is increased by five, यानी डिनोमिनेटर को कर दिया मैंने y plus five, then it becomes twice of the original fraction, है ना। तो four x upon y plus five, it becomes twice of X upon Y, original fraction का डबल हो गया ये। तो x से x cut गया यहाँ पर, टू से टू टाइम्स कैंसिल हो गया, तो टू वाई बराबर y प्लस फाइव, तो यहाँ से y की वैल्यू आ गई कितनी, फाइव। Y की वैल्यू पांच आते ही x की वैल्यू भी आ जाएगी, two into five ten, ten minus seven is three, x की वैल्यू थ्री आ जाएगी। तो ओरिजिनल फ्रैक्शन क्या था, थ्री बाई फाइव। तो what is half of original fraction, तो इसका आधा करेंगे तो थ्री बाई टेन हो जाएगा, थ्री बाई टेन ऑप्शन सी। तो ये आसान था, है ना, दिस इज डूएबल क्वेश्चन, ये आपको करना चाहिए। Next, running in opposite direction train B can cross train A in ten seconds. Opposite direction में अगर ट्रेन चलती हैं तो एक दूसरे को टेन सेकंड में क्रॉस कर लेती हैं। While running in same directions train B can cross train A in one thirty by three seconds. ठीक है, train B can cross three hundred metre long platform in fifteen seconds and speed of B is this. तो भाई यहां से मैं ट्रेन बी की लेंथ तो निकाल ही सकता हूं। ट्रेन बी की लेंथ की मैं बात करूंगा तो ट्रेन बी की लेंथ कितनी है, let suppose L plus platform की लेंथ है तीन सौ, तो ये हो गई डिस्टेंस बराबर स्पीड इनटू टाइम। ट्रेन की स्पीड कितनी है वन फोर्टी फोर किलोमीटर पर आवर है, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, ये मीटर पर सेकंड में हो गई। एंड टाइम कितना लगता है पंद्रह सेकंड, तो इससे गया आठ बार, आठ इंटू पांच चालीस, चालीस इंटू पंद्रह छह सौ, छह सौ माइनस तीन सौ, तीन सौ, मतलब ट्रेन बी की लेंथ आ गई भाई तीन सौ। What is the length of train A, है ना। तो पहली क्वेश्चन मेरे पास बनेगी, ट्रेन ए की लेंथ मैं मान लेता हूं एक्स, ट्रेन बी की लेंथ है तीन सौ, तो ये ऑपोजिट डायरेक्शन में क्रॉस कर रही है दस सेकंड में, तो time दस second into relative speed. Relative speed कितना है, है ना, रिलेटिव स्पीड इनकी क्या होगी, आ, तो अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रही है तो S one plus S two होगी, है ना। तो ट्रेन की स्पीड, पहली वाली ट्रेन की स्पीड मैंने मान ली एस, और दूसरी ट्रेन की स्पीड, इसकी स्पीड है one forty four into five by eighteen यानी एट फाइव जा फोर्टी, तो इसकी स्पीड हो गई चालीस। ऑपोजिट डायरेक्शन में तो ये हुआ, है ना। सेम डायरेक्शन में अगर चलेंगी तो लेंथ डिस्टेंस तो उतनी चलनी पड़ेगी, right, and that is equal to speed into time या टाइम इनटू स्पीड, ठीक है। तो टाइम कितना है one thirty by three into relative speed. तो हम अब देखो यहां पर क्या हो रहा है कि train B can cross train A, है ना, रनिंग इन सेम डायरेक्शन। तो अब जब सेम डायरेक्शन में ट्रेन बी ए को क्रॉस कर रही है, मतलब बी की स्पीड ज्यादा होगी, यस बी की स्पीड ज्यादा होगी ना। तो ट्रेन बी की स्पीड कितनी है, ट्रेन बी की स्पीड तो हमें ऑलरेडी पता है, है ना, कितनी है ये चालीस, तो फोर्टी माइनस एस, है ना, बी माइनस ए, तो ट्रेन बी की स्पीड में से हम ए की स्पीड क्या करेंगे, माइनस करेंगे।
बी की स्पीड में से ए की स्पीड क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ठीक है। तो अब क्या होगा, हमें यहाँ पर ये निकालना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो एक काम करो, एल एच एस दोनों में बराबर है तो आर एच एस को भी इक्वेट कर दो। Ten into S plus forty बराबर one thirty by three into forty minus S, ठीक है। तो इससे ये कैंसिल हो गया, right. So three S plus one twenty equals to thirteen four जा फिफ्टी टू, तो five twenty minus thirteen S, तो थर्टीन प्लस थ्री कितना हो गया, sixteen S equals to five twenty minus one twenty four hundred. तो इससे गया ये पच्चीस बार, ट्वेंटी फाइव। एक्स की वैल्यू आ गई पच्चीस, जो मैं यहां रख के, ये किसकी वैल्यू आई है, एस, तो value of S is twenty five, है ना। तो एस की वैल्यू ट्वेंटी फाइव यहां रख देता हूं तो एक्स आ जाएगा, ट्रेन ए की लेंथ रख दो यहां पर, तो x plus three hundred equals to ten into twenty five plus this is sixty five, so it is six fifty, right. Six fifty minus three hundred is what, three fifty. So train A की लेंथ मेरे पास कितनी आ गई, तीन सौ पचास मीटर, ऑप्शन सी, है ना, option C is correct answer, three fifty, right. चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, a two digit number decreased by twenty seven when its digits are reversed, ठीक है। जब हम डिजिट्स को रिवर्स करते हैं तो नंबर 29, 27 से डिक्रीज हो जाता है। And difference between the square of the digits at unit place and square of the digits at ten place of the original number is same as the difference between the original number and number obtained by reversing the digits, ठीक है। तो लेट सपोज मैंने बोला कि नंबर है मेरे पास ए बी, है ना, तो सबसे पहले सबसे अच्छा रास्ता है इसका आप ऑप्शन से कर लो, ओरिजिनल नंबर बताना है। जब मैं नंबर को रिवर्स करूं तो वो 27 से कम हो जाए, है ना। इस नंबर को मैं रिवर्स करूंगा 52 और नंबर हो गया 25, कितना कम हुआ, 27 कम हुआ, मतलब ये पहली कंडीशन तो सेटिस्फाई कर रहा है, है ना। And difference between the square of digits at unit place and tens place, यानी 5 स्क्वायर माइनस 2 स्क्वायर मतलब 25 माइनस 4 कितना हो गया, 19। It is same as the difference between the number and its reverse, यानी ये 27 के बराबर होना चाहिए पर वो तो नहीं है, तो ये क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, पहला ऑप्शन एलिमिनेट। 74 एंड 47 है ना, इसका रिवर्स है, this is 74, reverse is 47। If you look at the difference, यहां पर 7 आएगा, दिस इज 2, तो ये भी सेटिस्फाई कर रहा है पहली कंडीशन को तो, है ना। अब इन दोनों के स्क्वायर का डिफरेंस देखो आप, 7 स्क्वायर माइनस 4 स्क्वायर, है ना, तो it is 7 minus 4 3 and 7 plus 4 11, तो 33, पर ये तो इसके बराबर नहीं है, है ना। It should be same as original number and number obtained by reversing the digit, तो इन दोनों के डिफरेंस के बराबर होना चाहिए जो कि नहीं है, सो ये भी एलिमिनेट हो गया। 85 एंड 58 है ना, 85 एंड इसका रिवर्स 58, तो this is 7 and this is 2, ठीक है, तो ये भी सेटिस्फाई कर रहा है पहली कंडीशन। इनका डिफरेंस देखो, eight square minus five square है ना, so it is what eight minus five three and eight plus five thirteen, तो थर्टीन इंटू थ्री थर्टी नाइन, ये भी नहीं है। इसको देखो sixty three and thirty six, this is seven and this is how much two. Six square minus three square, six minus three three, six plus three nine, nine into three twenty seven. Yes, ये इन दोनों, ये दोनों क्या है, बराबर है, तो यही करेक्ट आंसर है। Yes, option D is right answer. Clear है? चलिए अगला सवाल देखो। There are three white five black balls in a bag. White कितनी है थ्री एंड ब्लैक कितनी है five. In how many ways four ball should be selected such that there is at least one ball of each colour, है ना, at least one ball of each colour. हमें चार सेलेक्ट करनी है। अब देखो मुझे कौन सा केस नहीं चाहिए, मैं चार बॉल सेलेक्ट कर रहा हूं, at least one of each colour होनी चाहिए। मुझे वो केस नहीं चाहिए जहां पर सारी की सारी व्हाइट हो या सारी की सारी ब्लैक हो, है ना। तो टोटल केसेस में से मुझे वो केस घटाने हैं जहां पर all four, we are selecting four balls, all four are white और ऑल फोर आर ब्लैक, है ना, यही केस घटाने हैं ना, या तो ऑल फोर व्हाइट हो या ऑल फोर ब्लैक हो, ये केस मुझे नहीं चाहिए टोटल में से। यस और नो, बिकॉज मुझे एटलीस्ट एक बॉल दोनों कलर की चाहिए चाहिए। यस, दोनों कलर की एटलीस्ट वन बॉल रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो जो केस नहीं चाहिए उसको टोटल में से माइनस कर देते हैं, है ना। तो मुझे टोटल केस कितने बनेंगे आप मुझे बताओ। अब हमारे पास बॉल है यहाँ पर एट, एट में से you have to select how many, four, तो टोटल केसेस हो गए एट सी फोर माइनस सारी की सारी व्हाइट हूं, क्या सारी की सारी व्हाइट हो सकती हैं? नहीं हो सकती। ब्लैक को तो हमको इंक्लूड करना ही पड़ेगा, है ना। सारी व्हाइट सेलेक्ट करने के चांसेस कितने हैं? जीरो। नंबर ऑफ वेज कितने हैं? जीरो। ऑल फोर व्हाइट तो हो ही नहीं सकती क्योंकि व्हाइट टोटल ही तीन है, है ना। तो this becomes zero. All four are black, सारी की सारी ब्लैक हो तो पांच में से चार सेलेक्ट कर लो, five C four. Yes, so eight C four minus five C four, so eight C four is eight into seven into six into five divided by four three two one minus five C four is same as five C one, so it is five. तो ये इससे कैंसिल हो गया, इससे ये कैंसिल हो गया दो बार, ये हो गया सत्तर माइनस पांच, यानी कि आंसर हो गया पैंसठ। Yes, sixty five is correct answer, right, sixty five is right answer.
अगला सवाल देखो, ये जो है केसलेट है, जरा देखें ध्यान से। Paragraph given the information about the certain number of mask sold by three companies A B C. Read the data carefully, answer the questions. Company A, company A के बारे में हमें दिया गया है, कंपनी बी के बारे में दिया गया है, कंपनी सी के बारे में दिया गया है। Company A B and C के बारे में कुछ कुछ दिया गया। क्या दिया गया है? कंपनी ए ने टोटल 100 मास्क बेचे, cost price of each mask is 20, 40% of mask are sold at profit of 20% and remaining at profit of 10%। ऐसे बी और सी के बारे में दिया गया है, ठीक है। तो ये जैसे एक सवाल है, तो हम ये कह सकते हैं कि कंपनी ए, आप देखो कंपनी ए ने टोटल मास्क कितने बेचे हैं? टोटल मास्क बेचे हैं भाई 100, है ना। कंपनी बी ने कितने बेचे हैं? तो कंपनी बी ने बेचे हैं 150, और कंपनी सी ने बेचे हैं कितने? नहीं पता। कंपनी सी ने कितने बेचे हैं नहीं पता। तो हमें यह पता है कि टोटल मास्क इसने 100 बेचे हैं, इसने 150 बेचे हैं, इसने कितने बेचे हैं नहीं पता। अच्छा, इसने क्या किया कि चालीस परसेंट मास्क, इसका जो कॉस्ट प्राइस था ईच मास्क का वो कितना था? 20 रुपए। हर मास्क इसने 20 में खरीदा था। कंपनी बी के लिए कॉस्ट प्राइस पता है क्या? 40 रुपए। तो यहां पर 40 रुपए पता है, हर मास्क का कॉस्ट प्राइस 40 रुपए, ठीक है। चलो, इसने क्या किया कि 40% मास्क, मतलब 100 में से 40 मास्क कितने प्राइस पर बेचे? प्रॉफिट ऑफ 20%। 20% प्रॉफिट जब वो कमाएगा, तो एक जब सीपी एक मास्क का 20 रुपए है तो 20 पर 20% बढ़ाओ आप, तो 20 का 20% हो गया 4 रुपए, 4 रुपए बढ़ाओगे मतलब ये मास्क इसने हर एक मास्क 24 पर बेचा है, 24 रुपए में, है ना। And remaining at a profit of 10%, remaining मतलब 60 मास्क इसने बेचे हैं कितने पर? 10% प्रॉफिट यानी 22 रुपए में। इसका 10% कितना हो गया? 2 रुपए, 2 रुपए बढ़ाकर बेचेगा यानी 22 में बेचेगा। तो ये चीज हमें ए के बारे में दी गई है। बी में क्या दिया गया है? 150 मास्क है, cost price of each mask, mask is 40, company marks up the price of each mask by 50%, 50% इसने प्राइस बढ़ा दिया, यानी इसका 50% हो गया 20 रुपए, 20 बढ़ा दोगे तो ये हो गया 60, और फिर उसने डिस्काउंट दे दिया 10% का, 10% भाई इसका कितना हो गया 6 रुपए, कम कर दो 54, यानी कि डिस्काउंट मिलता है हर एक मास्क पर कितने का? 6 रुपए का, यानी 54 is the selling price of each mask, है ना। अब कंपनी सी की बात करते हैं। Total money received by selling all the mask by company is 10,800, है ना, and selling price of each mask is 100। तो नंबर ऑफ मास्क हम निकाल सकते हैं यहां से। नंबर ऑफ मास्क कितने आ जाएंगे? Number of mask, total amount, total revenue, और हर एक मास्क का सेलिंग प्राइस है कितना? 100 रुपए, तो 100 से डिवाइड कर दो तो नंबर ऑफ मास्क कितने आ गए, है ना।
ठीक है, and company gets a profit of 25% on each mask. तो 25% ऑन ईच मास्क मतलब सीपी और एसपी का रेशियो कितना है, फोर इज टू फाइव, क्योंकि 25% का मतलब वन बाई फोर होता है, अगर इसको 4 मानेंगे तो 5 हो जाएगा, है ना। और 100 रुपये अगर इसका सेलिंग प्राइस है तो 5 की वैल्यू भाई 100 रुपये है, यानी इसका 20 गुना, तो इसका भी 20 गुना कर दो, कर देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा 80 रुपये। Cost price of each mask is 80 and selling price of each mask is 100। So this is what we know so far about the number of mask and their sales. ठीक है, so total mask sold by A and C together is what percent of total mask sold by B. तो ए और सी ने मिलाकर कितने बेचे हैं, 100 प्लस 108 यानी 308। अगर मैं इस पर्टिकुलर सवाल की बात करूं तो 308 मास्क बेचे हैं। And this is what percent of mask sold by B which is 150। तो आप देखो जरा, this is what 50 से काटा 2 times 3 times, so it is what 616 divided by 3, 3 2 ज़ा 6, then 0, 3 5 ज़ा 15, बचेगा 1, 205, 1 by 3 percent. No, what percent of mask sold by B, है ना। So total mask sold by A and C together, total money received by selling all the mask by company is this, selling price of each mask is 100, तो टोटल 108 हो गए, है ना। ठीक है, तो इसके 108 हो गए और इसके हो गए 100, तो टोटल यार मैंने गलत कर दिया, 208 हो गया ना टोटल, ना 308 नहीं होगा, 208, 100 प्लस 108 208 हो गया। So this becomes 416 divide by 3, 3 one ज़ा 3 बचेगा 1, 3 3 ज़ा 9, 2 बचेगा, 3 8 ज़ा 24, 138 2 by 3 percent, which is there in option D. So D is right answer. Clear है सभी को? Yes. Coming to next one, find the difference between total discount allowed by B on each mask and the cost price of each mask by company A. तो भाई कंपनी ए का हर मास्क का कॉस्ट प्राइस कितना है, हमें पता है 20 रुपए, और कंपनी बी कितना डिस्काउंट दे रही है हर एक मास्क पर, तो हम देख रहे हैं कि 60 का 10% यानी 6 रुपए। तो 20 और 6 का डिफरेंस पूछा है यहाँ पर, 14 रुपए आंसर। नेक्स्ट देखें, find the total cost price of all three companies together. Total cost price इसका कितना हो गया, 100 इंटू बीस दो हजार, इसका कितना हो गया 15 इंटू चार साठ यानी कि छह हजार, छह हजार प्लस दो हजार हो चुका है आठ हजार, और इसका कॉस्ट प्राइस कितना हो गया एक सौ आठ इंटू अस्सी, है ना, एक सौ आठ रुपये नंबर ऑफ मास्क है, एक सौ आठ नंबर ऑफ मास्क है, अस्सी रुपये हर एक का कॉस्ट प्राइस है, तो कितना हो गया 8640, एंड इन दोनों का मिलाकर कितना हो गया था 2000 प्लस 6000 8000, तो कितना हो गया ये 16640। टोटल कॉस्ट प्राइस हो गया 16640, है कि नहीं ऑप्शन 16640, ऑप्शन सी।
Find the total amount received by all three companies by selling the mask. Total amount कितना कितना मिलेगा आप देखो, इसका रेवेन्यू निकाल सकते हैं, ये चौबीस इंटू चार नौ सौ साठ प्लस बाईस इंटू छह कितना होता है एक सौ बत्तीस, one three two zero. So if you add them you will get two two eight zero. तो इनका, इसका रेवेन्यू आ गया टू टू एट जीरो। इसका कितना आ जाएगा, नंबर ऑफ मास्क डेढ़ सौ है, सेलिंग प्राइस फिफ्टी फोर है, डेढ़ सौ इंटू फिफ्टी फोर यानी तीन सौ इंटू, इसको मैं लिख सकता हूँ डबल और इसका आधा कर दूं सत्ताईस, सत्ताईस इंटू तीन इक्यासी यानी इक्यासी सौ। और इसका रेवेन्यू तो डायरेक्ट दिया गया था मुझे दस हजार आठ सौ है ना, तो तीनों का रेवेन्यू मुझे पता है बाईस सौ अस्सी, इक्यासी सौ और दस हजार आठ सौ। बाईस सौ अस्सी, इक्यासी सौ और दस हजार आठ सौ कैंसिल हुआ, मतलब सॉरी ऐड हुआ, आठ और दो दस और एक ग्यारह, कैरी हो गया एक ग्यारह, two one one eight zero, two one one eight zero option E है ना। ऐसे ही पच्चीसवां भी हो जाएगा आराम से, है ना। तो ये you understood this idea कि इसके पीछे आइडिया क्या था। छब्बीस से तीस जो पांच क्वेश्चन पूछे गए थे ये स्कोरिंग है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन पर बेस्ड सवाल है, ठीक है, पर गलती के चांसेस हो सकते हैं यहाँ पर, तो थोड़ा ध्यान देना। जैसे यहाँ पर two x minus seven square बराबर ये है, तो two x minus seven plus five भी होगा माइनस फाइव भी होगा, ठीक है। तो टू एक्स बराबर सेवन इसमें ऐड होगा तो सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व, और सेवन इसमें ऐड होगा seven minus five two. So x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू से डिवाइड किया सिक्स टाइम्स, टू से डिवाइड किया वन टाइम। एक्स की वैल्यू छह और एक दो वैल्यू आएंगी, एक तो छह और एक one. Four y minus one क्या हो जाएगा, plus three and minus three. तो फोर वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन ऐड कर दो, दिस इज फोर, एंड इसमें वन ऐड कर दो माइनस टू। सो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one and minus two by four is minus point five. अब जरा कंपेयर कर लो, सिक्स तो इन दोनों से बड़ा है, वन इसके बराबर है और इससे बड़ा है, मतलब I can say x is either greater than और इक्वल टू वाई। सही बात है, यस। चलिए देखो, मेरे से कोई सवाल में छोटी मोटी मिस्टेक भी हो सकती है because I am solving these questions first time, और ये रिकॉर्डेड सेशन है, मैं रिकॉर्ड करके आपके लिए अपलोड कर रहा हूँ। तो लाइव में क्या होता है कि बच्चे बताते रहते हैं कि अगर कोई प्लस माइनस की मिस्टेक हो जाती है तुरंत करेक्ट कर देते हैं, रिकॉर्डेड में बताने वाला कोई है नहीं, तो हो सकता है वो मिस्टेक रह जाए, तो आप कोई दिक्कत नहीं, अपनी तरफ से सही कर लेना। वैसे चांसेस बहुत कम है मिस्टेक के, है ना, फिर भी अगर रह जाती है तो अपनी तरफ से आप करेक्ट कर लीजिएगा, है ना। So twenty upon x square बराबर three plus four upon x. मैंने क्या किया, पूरे इक्वेशन में एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया ताकि ये डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाए। तो it becomes twenty and this is three into x square plus four into x, ये बन जाएगा three x square plus four x minus twenty equals to zero. बीस इंटू तीन हो गया साठ, माइनस सिक्सटी, ठीक है, और ये कितना हो गया दस और छः, टेन एंड माइनस सिक्स कर दिया, प्लस फोर आ जाएगा। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus ten and plus six, divide by this number three, three से डिवाइड कर दो, ठीक है, तो minus three point three three and this is what plus three, ये सॉरी प्लस टू, ये वैल्यूज आ गई एक्स की। अगर हम वाई की वैल्यूज की बात करेंगे तो वाई स्क्वायर से पूरे मल्टीप्लाई करने पर क्या मिलेगा, thirty two plus y square बराबर ट्वेल्व वाई, है ना, तो y square minus twelve y plus thirty two equals to zero, ठीक है। सो एट एंड फोर इसके रूट्स आएंगे, आठ और चार बारह, आठ इंटू चार बत्तीस। तो हम ये देख पा रहे हैं x की वैल्यू दोनों वैल्यूज y की दोनों वैल्यूज से छोटी हैं, so that means x is less than y, option D, ठीक है, यस। चलो इसी तरीके से बहुत आसान सवाल है, आराम से सॉल्व हो जाएगा, इसमें कुछ है ही नहीं, आप कर लोगे इनको, I know. ऐसे ही एक्स स्क्वायर से पूरे मल्टीप्लाई कर दो, वाई स्क्वायर से पूरे मल्टीप्लाई कर दो, दोनों एक्स और वाई में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएंगी, तो ये भी हो जाएगा। What about this, इसको आप पावर कंपैरिजन पर बेस्ड जैसे ये सवाल है, थ्री की पावर क्या हो गई टू एक्स प्लस फोर, ये थ्री का स्क्वायर है तो थ्री की power two and two into ये, तो कितना हो जाएगा six x plus eight, double कर दिया। और ये थ्री की पावर थ्री है तो थ्री की पावर थ्री इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी three x plus three, so two x plus four बराबर, यहां पर पावर ऐड हो जाएंगी क्योंकि बेसेस are same, तो it is nine x, nine x plus eight plus three eleven, so seven x nine minus two seven x, four minus eleven is minus seven, so we can say x is what minus one, ठीक है, x की वैल्यू माइनस वन आ गई। What about the value of y, we can say y square, y को उधर ले गए नाइन वाई हो गया, उसको वापस इधर ले आए, y square minus nine y plus eighteen equals to zero. तो इसके जो रूट्स आएंगे छह और तीन आएंगे, है ना, तो y की जो वैल्यूज आ जाएंगी सिक्स एंड थ्री, ठीक है। तो जो माइनस वन है वो इन दोनों से छोटा है, that means I can say x is less than y, x less than y मेरा आंसर होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक डीआई सेट सॉल्व करते हैं फिर हम फिनिश करेंगे इसको, ठीक है। तो ये डीआई सेट देख लो जरा, यहाँ पर क्या दिया गया, total number of vehicles public and private Travels. So it gives the total number of vehicles uh, which travels in five different years and number of public vehicles public vehicles travels more, मतलब कितनी ट्रैवल हुई है, कितनी यात्राएं हुई हैं, कितनी यात्राएं हुई हैं कुल पब्लिक एंड प्राइवेट को मिलाकर, ये हमें दिया गया है डिफरेंट ईयर्स में। एंड पब्लिक व्हीकल से जो यात्रा की गई है वो प्राइवेट व्हीकल से की गई यात्रा से कितनी ज्यादा है, that difference is known to us, है ना। सो पब्लिक व्हीकल से लेट सपोज मैंने कहा कि पब्लिक व्हीकल से, जैसे मैं पहले वाले को एक एनालाइज कर रहा हूं, तो पब्लिक व्हीकल से यात्रा की गई एक्स और प्राइवेट से यात्रा की गई है वाई, है ना। तो टोटल कितना हो गया एक्स प्लस वाई, है ना, टोटल मतलब दोनों जो फर्स्ट में दिया गया टोटल, और डिफरेंस कितना हो गया एक्स माइनस वाई, है ना, पब्लिक माइनस प्राइवेट। तो अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देता हूं तो I will get x plus x two x बराबर टी प्लस डी, तो x बराबर t plus d by two, और अगर आप माइनस करोगे तो y बराबर आ जाएगा t minus d by two. यानी कि अगर आपको पब्लिक प्लेस, पब्लिक व्हीकल से की गई यात्रा निकालनी है, यानी x निकालना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, total plus difference by two, है ना। इन दोनों को ऐड करो और टू से डिवाइड कर दो, तो हम मेंटली इस चीज को कर सकते हैं ना। 850 प्लस 250 कितना हो गया 1100 बाई टू 550, है ना। और अगर प्राइवेट व्हीकल से की गई यात्रा निकालनी है तो इन दोनों का डिफरेंस डिवाइड बाई टू, तो इनका डिफरेंस किया 600, 600 बाई टू is 300, तो 550 एंड 300, five, 550 public and private 300, है ना, by using this concept directly, ठीक है। तो चलिए सवालों की तरफ बढ़ते हैं। Total private vehicles travels in 2013, तो 2013 में प्राइवेट व्हीकल ट्रेवल कैसे निकालेंगे, T minus D by two, ग्यारह सौ माइनस चार सौ कितना हो गया सात सौ, सात सौ बटा दो कितना हो गया तीन सौ पच्चीस। It is what percent more than total private vehicle travel in 2014, तो 800 माइनस दो सौ बटा दो, तो 800 माइनस दो सौ होता है 600, 600 बटा दो कितना हो गया 300। सो इससे कितना परसेंट ज्यादा है, 5 से गया 7 बार, 5 से गया ये 6 बार, तो इससे कितना परसेंट ज्यादा है, 1 ज्यादा है 6 पर, 1 by six into hundred, that means sixteen two by three percent, है ना, sixteen two by three percent, option E. Next देखिए, the ratio of male to female who travel in all vehicles in 2015, all vehicle मतलब ये टोटल है ना, is eleven is to thirteen and number of males are hundred more than that of females who travel in private vehicles in 2015, है ना। तो मतलब मैं ये कह सकता हूं कि भाई 1200 है टोटल, इसमें मेल कितने होंगे और फीमेल कितने होंगे, आप मुझे बताओ। मेल कितने होंगे, फीमेल कितने होंगे? तो इलेवन इज टू थर्टीन का रेशियो है, ग्यारह अनुपात तेरह। तो ग्यारह प्लस तेरह अगर मैं करूं तो टोटल होता है चौबीस। चौबीस यूनिट की वैल्यू है बारह सौ, तो एक यूनिट की वैल्यू हो गई पचास, तो एक यूनिट की वैल्यू पचास हो गई, तो ये हो गया ग्यारह इंटू पचास और ये हो गया तेरह इंटू पचास, तो ये हो गया छह सौ पचास और ये हो गया पाँच सौ पचास। तो मेल और फीमेल हमको मिल गए बारह सौ को इस रेशियो में डिवाइड करके। And total number of males are hundred more than females who travel in private vehicle. तो अगर मैं प्राइवेट व्हीकल की बात करूंगा, प्राइवेट व्हीकल की बात करूंगा तो टोटल लोग कितने हैं आप मुझे बताओ। प्राइवेट व्हीकल में ट्रेवल कैसे कर, कैसे निकालते हैं हम? T minus D by two, अभी देखा था। तो बारह सौ माइनस चार सौ यानी कि आठ सौ बटा दो चार सौ। तो प्राइवेट व्हीकल में ट्रेवल करने वाले मेल और फीमेल हम कैसे निकालेंगे? तो जो मेल है वो फीमेल से सौ ज्यादा है, तो मेल अगर सौ ज्यादा है तो पहले इसको सौ दे दिया, चार सौ में से सौ चला गया, तीन सौ बचा, तीन सौ को बराबर बराबर बांट दो, डेढ़ सौ और डेढ़ सौ, तो ये हो गया ढाई सौ और ये हो गया डेढ़ सौ, दोनों का सम चार सौ है और आप ये देख रहे हो कि सौ इससे ज्यादा है, है ना। So find the total female travels in public vehicle in 2015। Public vehicle में कितने ट्रेवल करेंगे? तो टोटल फीमेल हमको पता है और प्राइवेट व्हीकल में ट्रेवल करने वाले फीमेल पता है, तो टोटल में से प्राइवेट वाले घटा दो तो पब्लिक वाले कितने आ जाएंगे? 500। 650 minus 150 is what? 500, option E. Clear है सभी को? Next, find the ratio of total private vehicle travel in 11, 12, 14। तो प्राइवेट व्हीकल ट्रेवल दिमाग में जल्दी जल्दी कैलकुलेट करेंगे। 850 minus 250 is what? 600 by 2, 300। 12, 1050 minus 250 मतलब 800 बाई 2 यानी 400। 14, 14 में देखो 800 माइनस 200, 600 बाई 2 यानी 300। ये हो गया प्राइवेट व्हीकल ट्रेवल, है ना, ये टोटल। और इसका रेशियो हमें किसके साथ निकालना है? To the total public vehicle travel in 13 and 15। तो 13 में पब्लिक व्हीकल ट्रेवल कितना होगा? 1100 प्लस चार सौ यानी 1500 बटा दो, साढ़े सात सौ। प्लस 2015 में देखें तो 1200 प्लस 400, 1600 बटा दो यानी 800। ठीक है, तो ये कितना हो गया? 4 और 3 7 और 3 10 यानी 1000 तो ये हो गया, और ये कितना हो गया? 1550। अगर इसको काट दें 5 से 20 बार, 5 से काट दो 31 बार, twenty is to thirty one is correct answer. Twenty is to thirty one यानी option E is right answer. Clear है? Option E is correct. Next question देखिए जरा, question number 34। 30% of total public vehicles travels in 2014 are three wheelers and rest are four wheelers. ठीक है, 30% of total public vehicle travels in 2014, तो टोटल कितना होगा? 800। तो इसका 30% कितना है?
sorry total public vehicle का है ना, पब्लिक व्हीकल कैसे निकालेंगे, 800 प्लस 200 बटा दो यानी 1000 बटा दो, 500। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट इतना है 500, और इसमें तीस परसेंट, तीस परसेंट जो है वो क्या है, थ्री व्हीलर्स है। तो थ्री व्हीलर्स तीस परसेंट, तो इसका तीस परसेंट कितना हो गया, डेढ़ सौ। And rest are four wheelers, तो यानी सत्तर परसेंट फोर व्हीलर्स होगा। पांच सौ माइनस डेढ़ सौ, साढ़े तीन सौ, three fifty. While 37.5% of total public vehicle travels in 2015, 2015 की बात करें तो पब्लिक व्हीकल ट्रेवल कितना होगा, 1200 प्लस 400 बटा दो, है ना, 1200 प्लस 400 अपॉन दो यानी कि 800। और इसका साढ़े बारह परसेंट क्या है, सॉरी 37.5%, 37.5% क्या है, थ्री व्हीलर्स है, and rest are four wheelers. 37.5% होता है three by eight, three by eight of this number is 300, so remaining is what 500, ये फोर व्हीलर हो गया। So find the difference between total four, total four wheeler public travels in 2014 and 15। तो फोर व्हीलर का डिफरेंस हमें बताना है, 500 माइनस साढ़े तीन सौ यानी डेढ़ सौ। So the answer is 150, option E, 150 is correct answer. ठीक है, find the sum of public vehicle travels in all the years together, तो आप वो निकाल सकते हो, है ना, ये निकाल सकते हो। हमें क्या करना है, पब्लिक व्हीकल ट्रेवल्स के लिए क्या करना है, D plus U by two, D plus U by two, by two end में कर देना, है ना, बाई टू आप एंड में कर देना, आप सीधे सीधे D plus U, D plus U, D plus U, D plus U करते जाओ, सबको ऐड कर दो, मतलब सारी वैल्यूज को ऐड कर दो और एंड में डिवाइड बाई टू कर देना, बाई टू तो सब में कॉमन होगा। जैसे ये कितना हो गया 1100, ये कितना हो गया 1300, तो दिमाग में ऐड करते चलो, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ प्लस ये कितना हो गया 1300, ग्यारह सौ प्लस 1300 कितना हो गया 2200, है ना, 2200 प्लस ये कितना हो गया 1500, 2200 प्लस 1500 कितना हो गया 3700, 3700 प्लस 1000 4700, 4700 प्लस 1600, 4700 प्लस 1600 6300, ठीक, 6300 बाई टू कर दो एंड में, कितना हो गया 3150, है ना, कुछ तो मिस्टेक हुई है, 3 फिर से ऐड कर देता हूं, 8 और 10 ये 1100 और ये कितना हो गया, ये कितना हो गया 1300, 11 प्लस 13 चौबीस सौ, चौबीस सौ प्लस पंद्रह सौ, चौबीस सौ प्लस पंद्रह सौ उनतालीस सौ, उनतालीस सौ प्लस एक हज़ार उनचास सौ, उनचास सौ प्लस सोलह सौ यानी कि पाँच हज़ार प्लस पंद्रह सौ, सिक्सटी फाइव हंड्रेड आएगा ये, sixty five hundred, sixty five hundred by two यानी कि three two five zero, three two five zero is right answer, यानी कि ऑप्शन ई। ठीक है, तो ये मैंने पैंतीस क्वेश्चन कराए, आइडियली चालीस कराने चाहिए थे, मगर एक डेटा सेट मेरे पास था नहीं, तो ये थर्टी फाइव क्वेश्चन हमने डिस्कस किए RRB CLERK MAINS 2021 के एग्जाम के, है ना। पूरा पेपर मैंने आपके सामने सॉल्व किया है, ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं था जो नहीं हो पाया सॉल्व या डुएबल था ही नहीं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस कैलकुलेटिव भी थे। आपने देखा कि अगर आप उनमें लग जाएंगे तो आपका टाइम बहुत वेस्ट हो जाएगा, है ना। कुछ दो तीन अरिथमेटिक के क्वेश्चंस इस टाइप के थे, राइट। तो बस उन सबसे बचते हुए अगर आप बिल्कुल काम एंड कंपोज होकर एग्जाम दोगे तो आराम से आप निकाल सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये सेशन आपको बेटा कैसा लगा सभी लोग ये मुझे कमेंट करके बताइएगा, है ना। और नेक्स्ट क्लास आप किस चीज़ की चाहते हैं, कौन सा पेपर आप चाहते हैं सॉल्व मैं करूं आपके लिए, वो मुझे बता देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक। चलिए, थैंक यू सो मच।